I sketch on an atlas on the lake's skin. Drift past wood as
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजू केवट और आप देख रहे हैं Robot Memory. तो फ्रेंड, आज हम जानेंगे कि एक web developer क्या होता है और web developer बनने के लिए कोर्स कहाँ से करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, चलिए जानते हैं कि एक web developer कौन है। तो फ्रेंड, वेबसाइट या वेब एप्लीकेशन को डेवलप करने वाला web developer कहलाता है। फ्रेंड, आप जितनी भी वेबसाइट देखते हैं जो वेब एप्लीकेशन वेबसाइट पर रन करते हैं, इन सबको बनाने वाले को web developer कहते हैं। तो फ्रेंड, चलिए अब जानते हैं एक web developer बनने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए। तो फ्रेंड, एक web developer बनने के लिए आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड, चलिए जानते हैं। फ्रेंड, इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं कि आप किस फील्ड में जाना चाहते हैं। फ्रेंड, सबसे पहले होगा front end develop and back end develop. तो फ्रेंड, फ्रंट एंड डेवलप उसे कहते हैं जो हम देख पाते हैं, जो हम वेबसाइट देख रहे हैं, डिज़ाइन, उसमें टेक्स्ट, स्लाइडर, ये सब फ्रंट एंड डेवलप। और बैक एंड डेवलप जो सर्वर पर प्रक्रिया चलती है, जैसे हम किसी पेज को लॉगिन कर रहे हैं, जैसे फेसबुक का हम लॉगिन करते हैं और सर्वर पर जो प्रक्रिया होती है वो होती है बैक एंड डेवलप। तो फ्रेंड, फ्रंट एंड डेवलप को हम क्लाइंट साइड और बैक एंड डेवलप को हम सर्वर साइड भी कह सकते हैं। तो चलिए जानते हैं फ्रंट एंड डेवलप। तो फ्रेंड, फ्रंट एंड साइड में H T M L, C S S, J S. तो फ्रेंड, एच टी एम एल मतलब hyper text markup language, C S S cascading style sheet, J S JavaScript. तो फ्रेंड, जो हम वेब पेज देखते हैं, जितने हेडर, फूडर और जितना वेब पेज बना होता है वो सब एच टी एम एल से बना होता है। और जो हम colour, text colour, background colour और जो डिज़ाइन देखते हैं वो सब सी एस एस से बना होता है। और फ्रेंड, जो ऑटोमेशन का काम जावास्क्रिप्ट करता है, जैसे किसी वेब पेज पर क्लॉक लगी रहती है या स्लाइडर, ये सब जावास्क्रिप्ट द्वारा बनाए जाते हैं। तो फ्रेंड, इन लैंग्वेज के लिए कुछ फ्रेमवर्क भी होते हैं, जैसे सी एस एस के लिए बूटस्ट्रैप, फाउंडेशन और जावास्क्रिप्ट के लिए एंगुलर जे एस, जेक्वेरी।
तो फ्रेंड, इन फ्रेमवर्क में पहले से ही डिज़ाइन किए हुए लॉगिन बटन, कोई स्लाइडर, इन सब की डिज़ाइन पहले से ही होती है। तो फ्रेंड, इनको हम यूज़ कर सकते हैं और एडिट कर कर भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड, बैकएंड डेवलप में PHP, Ruby, Node JS, Java ETC हैं। तो फ्रेंड, PHP के लिए CMS content management system जैसे वर्डप्रेस हो गया, मैजेंटो, ये सब हैं। और इन सब के लिए अलग-अलग फ्रेमवर्क भी आते हैं, जैसे रूबी के लिए रेल्स, नोड जेएस के लिए नोड जेएस, एक्सप्रेस और जावा के लिए स्प्रिंग, जेएसएफ, ये सब फ्रेमवर्क हैं। तो फ्रेंड, इसके बाद आता है डेटाबेस। फ्रेंड, डेटाबेस भी बहुत ज़रूरी है एक वेबसाइट के लिए। तो फ्रेंड, डेटाबेस में MySQL, Oracle, MongoDB, Redis, इनमें से कोई भी आप एक सीख सकते हैं। तो फ्रेंड, अब जानते हैं कि web developer बनने के लिए कोर्स कहाँ से करें। तो फ्रेंड, आप कोर्स ऑनलाइन भी कर सकते हैं, Coursera dot com, Udacity dot com, Academy dot com. Friend, आप यूट्यूब से भी ये सब कोर्स कर सकते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप एक web developer बनना चाहते हैं तो मैं ये कहूँगा कि आप पहले गूगल का जो ब्लॉगर है, पहले आप एक ब्लॉग बनाएं, उसको डिज़ाइन करें, एच टी एम एल थीम को एडिट करें और स्लाइडर एडिट करें, फ़ोटो कैसे डालते हैं, स्लाइडर में कैसे चेंज कर सकते हैं, वो सब पहले ब्लॉगर पर जाकर करें। उसके बाद किसी वेबसाइट को डेवलप करने के लिए सोचें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.